बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाज़िर है दोस्तों एक नए वीडियो के साथ। आ, लेकिन इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। दोस्तों आ, कुछ दिन पहले मैंने इस बेरेटा 92 एफएस के मुतल्लिक वीडियो बनाई थी। ये दोनों पिस्तौल अभी मेरे पास पड़े हैं, दोनों बेरेटा 92 एफएस की ए प्लस कापी है, पाक मेड है। लेकिन आज मैं इन दोनों का कंपैरिजन करूँगा सिर्फ इसकी जो रंग है उसके मुतल्लिक, क्योंकि बहुत से लोग जो है वो silver कलर को पसंद करते हैं, बहुत से लोग जो है वो ब्लैक कलर को पसंद करते हैं। आ, लेकिन आप लोग देख लीजिए इसका जो ब्लैक कलर है वो इंतहाई खूबसूरत उसकी फ़िनिशिंग की गई है। आ, उसका कलर जो है वो ज़्यादा अरसे तक चलता है और वो ख़राब नहीं होता। इसके मुकाबले में अगर हम इस silver कलर को देखें तो ये आप देख लीजिए, एक तो इस पर जो मेटल वाला हिस्सा है उस पर रस्ट बहुत जल्दी से लग जाता है। ये तकरीबन छः या आठ महीने पुराने पिस्तौल है, लेकिन आप इसकी हालत देख लीजिए, इस पे जगह जगह पे रस्ट और ये धब्बे वगैरह जो है इसके बैरल पर भी धब्बे वगैरह बने गए हैं। आ, इसके साथ जो नीचा निचले इसका जो फ्रेम लगा हुआ है प्लास्टिक का, तो वहाँ पर आप लोग देख लीजिए जो silver कलर है वो भी जगह जगह से उतरा हुआ है। इस जगह से देख लीजिए, इस जगह से देख लीजिए। तो आप दोस्तों की खिदमत में ये वीडियो मैं अपलोड इसलिए कर रहा हूँ ताकि आप लोगों को पता चले कि फिर अब बाद में ऐसा ना हो कि आप ये silver कलर ले लें और आठ महीने या एक साल इस्तेमाल करने के बाद इसका रंग उतर जाए और फिर आपको बाद में परेशानी हो। तो अगर मेरी माने और आप अपने लिए सेल्फ़ डिफेंस के लिए या होम डिफेंस के लिए आ, कोई पिस्तौल लेना चाहे बेरेटा 92 एफएस में, तो ये जो ब्लैक कलर की है ये बेस्ट है, इसको आप ले लें और ये इसका रंग जो है ये ज़्यादा अरसे तक चलेगा और जल्दी से ख़राब नहीं होगा। जबकि ये silver कलर जो है ये आप लोगों के सामने है और इसका रंग जो है ये बहुत तेज़ी के साथ ख़राब होता है। उम्मीद है दोस्तों आपको आज की ये छोटी सी वीडियो पसंद आई होगी। नेक्स्ट वीडियोस तक के लिए दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।